एक ऐसा संद जो करता है करोणों दिलों पर राज वो किसी एक धर्म का नहीं बलकि सभी धर्मों का सांझा है उसने छुड़वाया है करोणों का नशा, मांसाहार और हराम खोरी वो लेखक भी है, कायक और संधीत कार भी, वो किसान भी है इंजीनिया और डिजाइनर भी, वो है एक ऐसा खिलाड़ी जो खेलता है 32 गेम्स उसी ने बनाया है वैश्याओं को अपनी बेटियाँ उसी ने ली है किन्नरों की सार वो डाल सकता है मुर्दों में जांद उसके नाम है 25 विश्वरिकार्ट्स उस्वरिकार्ट्स कौन है बो सूपर हुमन सूपरिकार्ट्स झाल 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 और आरहा है पोपेता प्मा गयाने अधिया बगश exhale संत गुर्मीत राम रहीम सिंग जी इनसा ये दिखने में जितने खूपसूरत है उतने ही खूपसूरत इनके हुनर भी है लिखते भी खुद हैं गाते भी खुद हैं और संगीत भी खुद ही बनाते हैं खास बात ये है कि ये अपनी लाइव प्रस्तुदी में हर बार साथ नए गाने और साथ नई धुनों के साथ मैदान में उतरते हैं और पूरी रात परफॉर्म करते हैं इनके अलफास इनकी धुने और परफॉर्मेंसस मुर्दों में भी जान भूग देती हैं इनकी दीवानगी का जादू लोगों के सर चढ़ कर बोलता है हर हफ़ते लाखों लोग पूरी रात इनको सुनते हैं नाचते हैं, जूमते हैं और इनके साथ ही गुन-गुनाते हैं इनके दीवाने पूरी दुनिया में हैं और इनकी अब तक 19 एल्बम्स भी रिलीज हो चुकी है 2013 में इनकी रिलीज हुई अल्बम LOV रब से 65 लाख से भी ज्यादा बिक चुकी है और इसी बजह से विश्व की जानी मानी म्यूजिकल कामपनी युनिवर्सल द्वारा इनको Global Block Award भी दिया चाचुका है संत गुर्मीत रामरहीम सिंग्जी इनसां सिर्फ गायक, लेखक और संगीत कार ही नहीं है इनके ड्राइविंग स्किल्स देखकर बड़े बड़े महारती, दातों तले, उमलियां दबा लेते हैं देखने वालों को लगता है, जैसे ये वाहन चला नहीं रहे बल्कि उसके साथ खेल रहे है साइकल से लेकर पानी के जहास तक हर वाहन चलाना, मानो इनके बाए हाथ का खेल है JCB और भारी क्रेम को निपुरता से चलाना इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है अगर इनकी बाड़ी की पावर की बात करें तो इस फील्ड में भी ये महाबली है 12 तन वजनी बस को गद्देदार घास पर खींचना कोई खाला जी का घर नहीं है दिल्चस्प बात ये भी है कि इन्होंने कभी जीप या ट्रेक्टर का टायर बदलने के लिए जैक का नहीं, बलकि अपने बाहु बलका ही प्रियोग किया है खेल जगत में भी इनका अपना अलग ही नाम है एक या दो नहीं, बलकि पूरे 32 नेशनल और इंटरनेशनल गेम्स खेल कर इन्होंने सब को हैरत में डाल रखा है और ये बॉलर चले और बॉलकी और पुझे बिदाजी का शांदार शोट लॉंगों के उपर से शांदा गगन चुमी चक्का एक बार फिर बॉलर चले और मुझे बिदाई बिलकुल तयार खेले के लिए एक बार फिर शांदार शोट हवा में लहराती हुई गेंड बिलकुल कगन चुमी चक्का एक बार फिर यहां पर स्पिन को इंचुड्यूच किया गया है मीडियम पेशर माँ पिटे हैं बिलकुल सिधे बोला एक बार फिर शांदान शौट्राइबल एक बार फिर बोलर तयार है और है पुझे भीटाशमी तयी याँ पर एक बार फिस से फार चार्ग में देखना है कि breश प्र एक ऑठोल गार यहां एक चार्ट था यानि जो आम तोर फैट छक्चे की दुस्तिमा तेह की जाती है उससे यदि कोई शोट तेट गुना दूर जाना जाए तो उससे अठा कहा जाता है इस तरह के गोल्स अगर असंभव नहीं तो आसान भी नहीं होते दिल्चस्पी का आलम तब और बढ़ जाएगा जब हम आपको बताएंगे कि ये कई खेलों के अंतरराश्ट्रिय कोच भी है इनकी टीमोंने योगा और थ्रोबॉल में वर्ल्ड कब जीते हैं रोलर स्केटिंग की टीम ने तीन बार लगातार एजिया कब जीता है और यही वजह है कि सब ही खिलाडी इनको अपने पापा को उच मानते हैं हर साल नैशनल में सैकडो गोल्ड मेडल्स जीतने वाले बच्चे इन्होंने ही तयार किये हैं ये खेल खेलते ही नहीं बलकि इजाद भी करते हैं क्रिकेट में 2020 के मैच का आविशकार भी इन्होंने ही किया है सबसे पहले सन 1999 में 2020 मैच की प्रतियोगिता इन्होंने ही करवाई थी यही नहीं एक नया खेल कुलस्टिक भी इन्होंने इजाद किया है जो कि पूरे उत्तर भारत में लोक प्रिय हो चुका है गुली डंडा, बेसबॉल और क्रिकेट के मिश्रण से बने इस खेल की तीन बार नैशनल प्रतियोगी ताइम भी हो चुकी है इनके हुनर का जिक्र अभी तो शुरू ही हुआ है अभी तो सब कुछ बाखी है संत गुर्मीत राम रहीम सिंग जी इनसा एक कमाल के इंजीनियर भी है सिविल इंजीनियरिंग से लेकर मकैनिकल इंजीनियरिंग तक हर फील्ड में इनकी तूती बोलती है फाउंटिन बनाने वाली एक कमपनी कई साल से खोच कर रही थी कि पाँच-पाँच फवारे एक साथ कैसे चलाए जाए तब इन्होंने उनको ऐसी टेकनीक बताई जिससे एक साथ, दस, बीस या पचास नहीं पूरे हजार फवारे चल सकते हैं इसकी सफलता पर कमपनी ने इन्हें एक्सलन्ट इंजीनिरिंग गाइडन सबॉर्ड दे कर सम्मानित भी किया है डेरा सच्चा सौधा की सारी इमारतें इन्होंने ही बनवाई हैं इनकी बनावट देखकर लोगों की आँखें भटी की भटी रह जाती हैं 40-40 फीट की डाट, मिटी गारे में लगी चिप्स की टुकडियां और बिना नीव की इमारत देखकर बड़े बड़े इंजीनियर सरपकड़ कर बैट जाते हैं आपकी हैरत तब बढ़ जाएगी जब पता चलेगा कि कई सालों में बनने वाली बिल्डिंग कुछ ही दिनों में बनी है हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या ये इंटरनाशनल स्टेडियम सिर्फ 42 दिनों में ही बना है लोग तो अब ये भी कहने लगे हैं कि संत गुर्मीत राम रहीम सिंग जी इंसा बिल्डिंग बनाते नहीं हैं बल्कि आस्मान से बनी बनाई उतार लाते हैं सिर्फा आश्रम में स्थित तेरा वास भवन के डिजाइन देख कर तो हर मू से बर्बस ही निकल जाता है वाह क्या बात है फाइबर से बनाई जाने वाले तेरा वास भवन के इन डिजाइन्स पर खर्चा ना मातर ही आता है डिजाइनिंग के फील्ड में संत जी का कोई सानी नहीं है फेशन डिजाइनिंग, सेट डिजाइनिंग, मॉडल डिजाइनिंग, इंटीरियर, एक्स्टीरियर डिजाइनिंग और पी ओपी डिजाइनिंग के फील्ड में ये अमिट चाप छोड़ चुके हैं इनके द्वारा डिजाइन की गई ड्रेस को देख कर हर कोई हक का बग्का रह जाता है modern और traditional male से बनी इन ड्रेसों के डिजाइन्स देख कर लोग इनको पाने के लिए तूट पड़ते हैं आटो मुबील डिजाइन के फील्ड के ये बहुत बड़े हुनरबास हैं motorcycle से लेकर गाड़ियों तक इनके डिजाइन बेहद अन्नोखे और आकर शक होते हैं इनके कार डिजाइनिंग के हुनर को देख कर तो बड़े-बड़े कार डिजाइनरों की बोलती भी बंध हो चुकी है इन्होंने दो चलते फिरते हस्पताल भी बनाए हैं मतलब अब मरीज हस्पताल के पास नहीं बलकि हस्पताल खुद मरीज के पास चल कर जाता है ये दोनु हस्पताल फरिश्टा और नन्हा फरिश्टा एक अजूबे के रूप में लिमका बुक आफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में दर्ज हो चुके हैं इस हुनर बास के हुनर के लिस्ट अभी और भी लंबी है ये कार पेंटा स्प्रे पेंटा खराद चाक पर मिट्टी के बर्तन बनाने जैसे काम बड़ी सरलता से कर लेते हैं संत गुर्मीत राम रहीम सिंग जी इनसा ने फोटाग्रफी के क्षित्र में भी कई आयाम स्थापित किये हैं चलते वाहन से शांदार फोटो कैसे नहीं जा सकती है ये इनसे बहतर कोई नहीं जानता फोटाग्रफी के साथ साथ वीडियोग्राफी में भी गुरुजी का कोई सानी नहीं है फ्रेमिंग, डिरेक्शन, लोकेशन, एंगल और लाइटिंग की इनको गजब की सूजबूज है अब आपके मुँ में पानी आने की बारी है क्योंकि गुरुजी एक बेहद उंदा शेफ भी है टमाटर का पूरा छिलका एक बार में उतारना हर किसी के बस की बात नहीं है पंद्रहत तरहा की चटनी, बिना हाथ टच किये पकॉड़े जलेबी सहित, काफी तरहा के पकवान भी ये हाथों हाथ बना लेते हैं इनके खेती बारी के हुनर के चर्चे आज हर जुबान पर है और किसानों ने इनकी तकनीक अपना कर राश्ट्र पति अवाट तक जीते हैं विरासत में मिली खेती को इन्होंने आधुनिक रूप दे कर इसे घाटे के सौधे से फाइदे का सौधा बना दिया है एक ही खेत से एक ही समय में तेरह तेरह फसलें लेने के बारे में कोई सोच भी कैसे सकता है पर इन्होंने ये कारनामा करके दिखाया है पचास से पचपन डिग्री सेल्सियस ताप मान में सेव काजू बादाम की फसले लेने वाला अजूबा नहीं तो और क्या है गिरते भूजल स्तर को रोकने के लिए इनकी तकनीक ने क्रिशी वैग्यानिकों को भी हैरत में डाल रखा है बेहत सस्ती और उपयोगी इस री यूज वाटर तकनीक द्वारा पहले इस्तिमाल किये गए पानी से ही बार-बार सिंचाई की जा सकती है प्राकृतिक प्रेमी होने के नाते गहराते परियावरन संकट को भी इन्होंने खूब पहचाना है और हर साल एक विशाल पौधा रोपन अभियान छेड़ कर उसका हल भी निकाला है 15 अगस्त 2009 से शुरू हुए इस पौधा रोपन अभियान में अब तक 3 करोड से भी ज्यादा पौधे लगाई जा चुके हैं और इनमें से 76.81 पौधे आज सही सलामत है पौधा रोपन और पौधों के बालन पोशन में इनके द्वारा बनाए गए तीन विश्व रिकॉर्ड इनकी सफलता की मूँ बोलती तस्वीर है गुरू जी के दिल में पशुपक्षियों और जीव जन्तूओं के लिए भी अधाह प्रेम है इनके कहने पर पाँच करोड अनुयाई अपनी छटों वगर के बाहर पशुपक्षियों के लिए पानी वद्दाना चुगा का इंतजाम करके रखते हैं खुद पशुपक्षि भी इनके दीवाने हैं और जब भी इनको देखते हैं तो इनकी ओर खीचे चले आते हैं धर्ती को मेल मुक्त करने का बीडा उठाने वाली ये पहली हस्ती हैं जिन्होंने खुद जाडू उठा कर अपने अनुयाईयों के साथ महानगरों की काया ही पलट कर रखती हैं गंगा नदी सहित देश के 29 महानगरों में ये सफाई महा अभियान चला चुके हैं और उन महानगरों की जहां संक्रमित बीमारियां दूर हुई हैं वही वहां के वासियों ने सफाई रखने का सामोहिक प्रण भी लिया है इनके मार्ग दर्शन में इनके अनुयाईयों ने सफाई के मायने ही बदल कर रख दिये हैं और वो गंदे से गंदे नालों में बेखौफ होकर घुस चाते हैं कई सालों से बंद पड़े गटर इनके अनुयाईयों ने चुटकियों में ही खोल कर चालू कर दिये हैं ये सत्संग के लिए जहां भी जाते हैं वही इनको देखने के लिए 17 से 20 लाख लोग अचानक एकठा हो जाते हैं इतना बड़ा जनसेलाब इनको मंत्र मुग्द होकर सुनता है और शान्ती इतनी होती है कि कोई सुई भी गिरा दे तो उसकी भी आवाज साफ सुनाई देती है ये अभी तक पाच करोड लोगों का नशा हराम खोरी यानी वैश्या वृत्ती और मांसा हार छुडवा चुके हैं हर वर्ष 25 चनवरी को सरसा आश्रम में देश विदेश से आने वाले शद्धालूओं का आंकड़ा वर्ष 2014 में धाई करोड को भी पार कर चुका है इतने बड़े विशाल चनसमुह को इकठा करना उन्हें संभालना और केवल 51 मिनट में उनको खाना खिलाना भी किसी एरे गेरे न थूखेरे का काम नहीं है इस दुनिया के एक लौते हुनरबास के हुनर का कारवा यहीं खत्म नहीं होता इन्होंने समाज सुधार शब्द के मायने ही बदल डाले हैं कोटडा जहाडोल के खोंखार आदिवासियों की जीवन शैली सुधारने के साथ साथ इन्होंने उनको रोजगार भी उपलब्ध करवाया है ताकि वो लोग अपना लूट खसोट का पुष्टैनी धन्दा छोड़ कर एक सभ्यन नागरिक का जीवन जी सकें समाज में दूसरे दरजे का जीवन जीने वाली नारी के उत्थान के लिए गुरू जी ने जो किया कोई दूसरा उसके आसपास भी नहीं पहुचा है वैश्याओं के कोठों पर हराम खोरी के लिए तो दुनिया जाती है पर उन वैश्याओं को अपनी बेटियां बनाने का हुनर सिर्फ इन ही को आता है इन्होंने अब तक सत्रह वैश्याओं को अपनी बेटियां बना कर अच्छे अच्छे घरों में उनकी शादियां करवाई हैं इनके एक आफ़ां पर पंद्रहसों से भी ज्यादा नौजवान वैश्याओं से शादी करने के लिए प्रण ले चुके हैं और ये सिलसला अब भी जारी है कन्या भ्रून हत्या को रोकने का बीड़ा गुरु जी ने सन उन्निस सो इक्यानवी से उठा रखा है आप अपने आपको मर्द के लाते हो अरे लांते सी मर्दानगी पे जो अपने हाथों से अपनी बेटी के टुकड़े करवा थे है मां, मां का रुत्वा बहुत बड़ा है हमारे धर्मों में मां को बगवान का रूप कहा जाता है बहुत बड़ा रुत्वा है पर जो मा अपनी बेटी को अपने गर्व में मारती है धर्मों में मा या भगवा नहीं उसे बेरहम डायन का जाता है लणते सी माता पर अगर आपके बेटियां ज्यादा हैं आप कहते कि जी हमारे तो हम तो पाल पोस नहीं सकेंगे तो बेटी आप हमें दे दें वहा हमने शाही बेटियां बसेरा ऐसा एक घर बनाया है, जिसमें हमारे पास 20 बेटियां आ चुकी है। दिल में इतना दर्द है जो वैश्याओं और जाडियों में पड़ी बच्चीयों को अपनी बेटियां बना ले। नर नारी के उध्धान के साथ साथ किन्नरों का उध्धान करने वाली ये पहली शक्सियत बन गए हैं। अब पांच करोड लोग किन्नरों को हिजड़ा या खुसरा नहीं कहते बलकि इस सत की नजर से देखते हैं। गुरु जीने इनको एक सम्मानित नाम सुख दूआ से नवाजा है। या बच्ची नाच रहे थी हमारे जिने लोग किन्नर या पंजाबी चुक्छ खुसरा केंदे हैं। तो ये नाम हमें अच्छा नहीं लगा। प्यारी साथ संगजियों इनको किन्नर समाज कहा जाता है। या खुसरा परवार कहा जाता है। हम इनका नाम बदलना चाहते हैं समाज का और इनके समाज का नाम हम रखना चाहते हैं सुख दूआ समाज क्योंकि ये हर किसी के लिए दूआ करते रहते हैं अपने लिए कोई परवा नहीं लोग इनको गाड़ियां दें कुछ कहें तो ये हर किसी के लिए दुआ मांगते हैं तो इनका नाम सुख दुआ साथ संक जी ठीक लगा आपको तो आप भी परवान कर दें क्योंकि साथ संक भगवान का रूप होती है आशिरवाद बेटा आशिरवाद किनर समाज के लिए गुरु जी ने जो हमारे लिए अपने बच्चे समझके, अपने बेटे समझके, किसी नी आज तक समाज में गले नहीं लगाई चाहे हो बहुत बड़ा नेता हो या बहुत बड़े कुछ संत रहे हो किसी ने भी ये step नहीं लिया कि किनरुं के लिए कुछ सोचा जाए पहली बार ऐसे हमारे सत्गुरुजी, हमारे द्याल, रहवर, हमारे परमात्मा जिनोंने किनर समाज के लिए एक अपना बेटा समझा, अपनी बच्चियां समझा और गले लगाया और बहुत बड़ा आशिरवाद दिया है इसके साथ ही पुझ गुरुजी के मार्ग दर्शन में डेरा सच्चा सौधा ने सुप्रीम कोट में जनहित याचि का दायर की थी 15 अप्रेल 2014 को माननिय सुप्रीम कोट ने डेरा सच्चा सौधा की याचि का नंबर 604 पर सुनवाई करते हुए इस समाच को तीसरे लिंग के रूप में मान्यता देते हुए इनके आरक्षन की व्यवस्था भी की है जिन घरों में एक ही बेटी है अब उन घरों में बेटियों से ही वंच चलने लगे है गुरुजी द्वारा चलाई गई कुलका क्राउन रीट से अब लड़कियां बारात लेकर जाती है और दूलहा ब्याहकर घर ले आती है यही नहीं अब बेटियां पुरुशों के बराबर ही अर्थी को भी कंधा देने लगी है क्यूंकि गुरुजी ने ये भी नई रीट चलाई है स्वतंतरता सेनानियों की सार्भी गुरुजी ने हिली है उनको विशेश अवसरों पर सम्मानित करने के साथ साथ गुरुजी ने इनको घर भी बनवा कर दिये है रक्तदान के क्षेतर में गुरुजी की बदालत डेरा सच्चा सौधा तीन विश्व रिकार्ड्स बना कर आज पहले पाइदान पर खड़ा है अब सेना, पुलिस, पत्रकार, थैली सीमिया के मरीजों वा गरीब लोगों को खुन की कमी महसूस नहीं होती बल्कि आश्रम में लगने वाले रक्तदान शिविरों से ये कमी आसानी से पूरी हो जाती है कहीं भी खून की जरूरत हो तो डेरा सच्चा सौधा के अनुयाई हर दम तयार रहते हैं और यही वज़ा है कि लोग आज उनको चलते फिरते ट्रू बलट पंप कहने लगे हैं गुरुजी की प्रतिभाओं का कारवां यहां भी खत्म नहीं होता पूज गुरुजी एक बहुत बड़े आपदा प्रबंधग भी है आपदाओं से निपटने के लिए इन्होंने शाहसत नामजी ग्रीन एस वेलफेर फोर्स विंग का गठन किया है सत्तर हजार से ज्यादा लोगों की इस फोर्स ने अब तक जहां भी आपदाएं आई हैं वहाँ सबसे पहले पहुँच कर लोगों को राहत पहुचाई है साथ ही उनकी जाने भी बचाई है जिन में ओडी सा चक्रवाद, गुजराद भोकंप, गढधे में गिरा प्रिंस, जम्मू कश्मीर में भोकंप और बर्फ बारी, बाढ़ मेर में सूखा और बाढ़, बिहार में बाढ़, तटियक शेत्रों में आई सूनामी, घगर नधी का उफान, उत्तरा खंड में बाढ दार्जलिंग में आग और बिल्डिंग्स का गिरना जैसी आपदाएं शामिल है गुरू जी वास्ताव में एक चमतकारिक व्यक्तित्व है करोणों अनुयाईयों के साथ समय समय पर बड़े बड़े चमतकार होते रहते हैं जिनमें HIV, Cancer और Hepatitis जैसे असाध्धे रोगों के ठीक होने के साथ साथ कई मरे हुए व्यक्तियों का जिन्दा होना भी शामिल है समय कास्तियleader में व्यक्तियों के साथ सिर्वेयों के व्यक्तियूंध यूद एम एम utशेजींonse मैं टूर टोर्ति यूर्ट थीरिद थे काक्टिट्ष्यों के समय समयuestas It was a bolt from the blue for me and I was facing death. The doctor is a worst patient since he knows about the disease, so was I. With eyes full of tears, choked throat and grieved hurt, I met Guruji and told about my illness. Guruji जो पूरुचे अटोडों चाहित या सुर्टर नायूब राभ एक है के तूह टोनरी तो नाय। इपरापिट अटॉर्स, मुष्या जारुट वुड़ और चूरुटर मेट अटे अट रुटिण अगूरुट गौरुडू अटर नाय। जा तो नाटरुडूरुट या जा और जब सकता है गुरूजी जब पर जागूज जब जए तान रुट ले झारध नदे रिप्टी फीप्ड का जब लेप्टी लेक। आज बिप्टी रप्ट बसेज़ के का मैं लेव्यारा प्रियूम्ब आप लेडां में कोफे लेडिग। for the worst news he showed me the report and there was nothing in it it was a simple nadir nothing like cancer in it there was a strong impulse in me that Guruji has deferred my death my happiness knew no bounds then I met Guruji and prayed oh my lord I don't have any words to express my gratitudes you have deferred my death I showed my report to his holiness he smiled and asked me are you happy now I prayed oh my god please keep me at your holy feet Guruji again pleased me my son serve the humanity and repeat the method of meditation till your death whenever I remember that benevolence of my great Guru a chain of thoughts of gratitude thankfulness obligation about the great Guru comes and at the end of the chain of thought and at the end of the chain of thought come tears rolling down my cheeks no words traceable in my dictionary other than oh my great great philanthropy Guru I'm going to be here I have all of the people I will be here but I am going to be here I will see you and I will be here I will see you after coming प्रामामंडीर वत्रवी जवाब देगा जिए आदेगी तो कुष्हे नी एकरा सन उत्रलांगी ज़िए तो जी मालक नूच करके जागी जी मिनी बाते जड़के दे दर्वाराए ते पिताजी बराजमान सी माचल से लगी सिगी अजी सिद्धे पिताजी गोले बागी जाकि छिए ते चुड़के शड़ रहने लाई एक ते पिताजी पुष्हा लगए सब्सुदाशन पनेड़ जी ढए तो स्वें नी जी तो जन लाए हुए जी मिनी तुछी तुष्हा जाए लाई सिद्धेंर नी जी तो जन से दिखा लागा होगी तो शी देख लो कोश कर सजा जय कि पिता यदि आजं तो आचे यु कर दें। जय को करामुती को किनी का नहीं करती सी मैंने को जो थी ए सडेशी किनी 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 को किनी नहीं लुपापा, तिसकी लुपा देख़े ही जी तज पूता अर्त्तमर के लिटना मुंटे根ज जी पोज गुरू जी की इतनी खुबियों की वज़ाएं इनके अनुयाई अकसर कहते हैं कि हमें एक या दो कला नहीं बलकि सर्वकला संपूर सद्गुरू मिले हैं। समय के अभाव में अभी तो हम इस हुनर बास के 50 प्रतिशत हुनर भी नहीं दिखा पाए हैं। बाकी के हुनर के लिए आपको अगली कड़ी का इंतजार करना पड़ेगा मतलब पिच्चर अभी बाकी है